हाई दोस्तों इस रोडियो में हम आपको बताने वाले हैं वीवो मोबाइल की सेटिंग खराब हो जाने पर कैसे सही करें तो इसके लिए फोन के सेटिंग्स में जाना है अब उपर सर्च का ओप्सन मिलेगा इस ओप्सन पर किलिक करना है और यहाँ पर लिखना है रिसेट आर इस इडी लिखेंगे तो यहाँ पर रिसेट आल सेटिंग्स या रिसेट नेटवर्क सेटिंग्स का ओप्सन आ जाएगा इनमें से किसी भी ओप्सन पर किलिक कर देना है जैसे किलिक करेंगे यहाँ पर आ जाएंगे अब यहाँ से reset network settings कर सकते हैं reset all settings कर सकते हैं तो हमें यहाँ से reset all settings पर click करना है इससे क्या होगा phone की पूरी setting reset हो जाएगी network settings भी reset हो जाएगी इससे कुछ भी delete नहीं होगा जैसे कि photo, video, contact, number कोई भी data delete नहीं होगा और phone के setting में जो भी खराबी रहेगी वो सही हो जाएगी तो इस option पर click करना है और lock screen का जो pattern या password है उसे डाल कर reset कर देना है तो इतना करने के बाद अब हम बैक आते हैं देखे home screen पर आना है और अब अपने phone को restart करना है कैसे restart करेंगे तो देखे जो phone का power button है जिससे mobile lock करते हैं इस button को कुछ second तक दबा कर रखना है तो यहाँ पर option आएगा restart का इस option पर click कर देना है और जैसे ही फिर से click करेंगे तो phone अपने आप ही switch off होकर switch on हो जाएगा इससे कुछ भी delete नहीं होगा और जो भी problem रहेगी उसे ही हो जाएगी नहीं आएगी तो उमीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू